हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका sociology classes के हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो हम देख रहे हैं कुछ मुख्य महत्वपूर्ण की पॉइंट्स जो कि एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जाते हैं, या तो कथन कारण में, या तो मैचिंग करके पूछ लिया जाता है, या तो डायरेक्ट प्रश्न में ही पूछा जाता है। तो आइए देखते हैं। इससे पहले ज़रूरी सूचना यह है कि अगर आप क्विज करना चाहते हैं तो आपको नाइन ए एम और नाइन पी एम पर लाइव क्विज मिलते हैं। आप इसके लिए हमारा ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम पर, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो आइए देखते हैं आज का जो पहला कीवर्ड है वह है नगरीकरण, अर्बनाइजेशन। तो नगरवाद के लक्षणों के विकास एवं प्रसार की प्रक्रिया को नगरीकरण कहते हैं या कहलाती है। जैसे नगरीय होना या नगरीय जीवन शैली को अपनाना, नगरों को ओर जाना, कृषि कार्यों का गैर कृषि कार्यों में अपनाना, अर्थात कृषि कार्य को छोड़कर गैर कृषि अर्थात उद्योग आदि में मजदूरी करना, फैक्ट्रियों में काम करना, ये सब अपनाना ही नगरीकरण होता है। अगला है उपयोगितावाद। तो उपयोगितावाद एक नैतिक एवं मनोवैज्ञानिक सिद्धांत है जो इस बात पर बल देता है कि समस्त मानवीय आचरण तथा नियमों की उपयोग उपयुक्तता अर्थात उपयोगिता की जांच का एकमात्र उद्देश्य एवं मानदंड अधिकतम व्यक्तियों को अधिक सुख पहुंचाना होता है। अर्थात ऐसे सिद्धांत को बनाना जिससे अधिक से अधिक लोग सुख प्राप्त करें। यह सिद्धांत बेंथम तथा जॉन स्टुअर्ट मिल के नाम के साथ जुड़ा है। अर्थात उपयोगितावाद सिद्धांत का जो प्रयोग किया है वह बेंथम तथा जॉन स्टुअर्ट मिल ने किया है, जिनकी दृष्टि में दुख की अपेक्षा सुख ही जीवन का मूल मंत्र है। उपयोगिता की अधिकतम व्यक्तियों की अधिकतम सुख ही उपयोगितावाद है। उपयोगिता को बढ़ाना ही मानव प्राणी के जीवन का यथोचित लक्ष्य रहा है। अगला है स्वप्नलोक या आदर्शलोक या यूटोपिया। तो एक ऐसा समाज जो आदर्श एवं सर्वगुण संपन्न समाज होता है, जिसमें बुराइयों, कमजोरियों अथवा अवांछित तत्वों के प्रतिकार की आकांक्षा व्यक्त की जाती है। यह एक विचार है जिसमें ऐसे आदर्श समाज का चित्र प्रस्तुत किया जाता है जिसमें आपसी भेदभाव, मनमुटाव, संघर्ष, प्रतिस्पर्धा जैसे तत्वों की तनिक भी गुंजाइश नहीं होती है।
आदर्श लोक या यूटोपिया का विचार जो सर थॉमस मूर ने सन 1916 में अपने इसी नाम के ग्रंथ में किया था, अर्थात यूटोपिया नामक ग्रंथ में थॉमस मूर ने आदर्श लोक की चर्चा की है। तो आदर्श लोक का उदाहरण प्रमुख तो एक तरह से जैसे उनका कार्ल मार्क्स का समाजवाद है, जहाँ पे उन्होंने कहा कि वहाँ पे संघर्ष प्रतिस्पर्धा नहीं रहेगी क्योंकि सर्वहारा वर्ग का जो है साधन, उत्पादन के साधनों पर नियंत्रण होगा। और उसी समाजवाद को जो है कार्ल मैनहीम ने कल्पना लोक भी कहा है। तो इस तरह इनका भी विचार था। अगला है वैल्यू या मूल्य। मूल्य होते क्या हैं? तो मूल्य महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि बार बार पूछा जाता है और इसकी डिफिनेशन समझना बहुत ज़रूरी है। मूल्य वे संस्कृति अथवा व्यक्तिगत धारणाएँ व आदर्श हैं जिनके द्वारा वस्तुओं और घटनाओं को एक दूसरे के साथ तुलना की जाती है। वे कसौटियाँ हैं या व्यवहार के पैमाने हैं जिनके आधार पर अच्छे बुरे, वांछित या अवांछित, सही गलत, करणी और अकरणी का निर्णय किया जाता है। जैसे न्याय, स्वतंत्रता, देशभक्ति, अहिंसा, इंद्रिय निग्रह आदि जो है मूल्य के उदाहरण के रूप में होंगे। तो मूल्य होता क्या है? बेसिकली कुछ ऐसे नियम या मानदंड या कसौटियाँ होती हैं जिनके आधार पर व्यक्ति के कार्यों को सही या गलत ठहराया जाता है। अर्थात समाज उन नियमों को, समाज के उन नियमों का अगर आप पालन करते हैं, उनके वांछित, उनके समाज के अनुसार वांछित परिणाम पाए जाते हैं, तो उसे जो है समाज अच्छे वैल्यूज़ कहते हैं। और आप उन वैल्यूज़ को जो है फॉलो नहीं करेंगे तो आप क्या करते हैं, गलत या अच्छा गलत में फ़र्क बताने का कार्य जो है मूल्य करता है। अगला है संकल्पवाद। तो मानवीय व्यवहार के अध्ययन का एक परिप्रेक्ष्य है जिसमें व्यवस्था के निर्धारण में, जिसमें व्यवस्था के निर्धारण में व्यक्तिगत चुनाव और निर्णय की प्रक्रिया को महत्व दिया जाता है। इस परिप्रेक्ष्य के अनुसार मानवीय व्यवहार को मात्र बाह्य कारकों की निष्पत्ति न मानकर उनके तार्किक उद्देश्यों की पूर्ण माना जाता है। तो संकल्पवाद वह है जिसमें प्रत्येक व्यक्ति का जो है निर्णय निर्णय या उनके विचार जो है महत्व को दिया जाता है। तो इस इस परिप्रेक्ष्य में क्या होता है, हर व्यक्ति के विचारों को क्या है अध्ययन किया जाता है कि उस व्यक्ति का किसी विशेष संदर्भ में क्या विचार है, क्या तार्किकता है, तो आदि रूप में देखा जाता है। अगला है पति पत्नी आतिथ्यता अर्थात वाइफ हॉस्पिटेबिलिटी। तो कुछ आदिम समाजों में एक व्यक्ति द्वारा अतिथि सत्कार के रूप में अतिथि को अपनी पत्नी को रात्रि में भेंट कराने की प्रथा को पत्नी आतिथ्यता कहा जाता है। अर्थात कोई अतिथि आता है तो क्या करता है, व्यक्ति सोने के लिए अपनी जो है पत्नी उसके पास भेज देता है रात में। कुछ ही जनजातियों में पाया जाता है, खास करके दक्षिण अफ्रीकी जनजातियों में यह देखने को मिलता है। तो उसे पत्नी आतिथ्यता कहते हैं। विदेशी केंद्रितता या जेनोसेंट्रिज्म, तो संस्कृति के आधार पर बनी हुई एक ऐसी प्रवृत्ति या विचारधारा जिसके अनुसार अन्य संस्कृतियों को अपनी संस्कृति की अपेक्षा अधिक महत्व दिया जाता है, उसे विदेश केंद्रीयता कहते हैं। सामान्य रूप में यह देखा जाता है कि तीसरे विश्व के लोगों में औद्योगिक विकसित समाजों की तुलना में अपनी संस्कृति के प्रति हीन भावना होती है। वे अपनी ही संस्कृति को इन समाजों की अपेक्षा कम महत्व देते हैं। अर्थात विदेशी केंद्रीयता है कि जब अपनी संस्कृति को कम महत्व देकर बाहरी संस्कृति को अधिक महत्व दिया जाता है तो वह विदेशी केंद्रीयता हो गई है। जिस तरह आज भारतीय समाज का पश्चिमी पश्चिमीकरण हो रहा है, इसे हम विदेशी केंद्रीयता कहते हैं। अर्थात हमें वहाँ के मूल्यों, वैल्यूज़ को अधिक अच्छा माना जाना लगा है जैसे भारतीय समाजों में, तो उसे हम विदेशी केंद्रीयता के रूप में देखेंगे। इसके ठीक विपरीत होता है निजाति केंद्रीयता या एथनोसेंट्रिज्म, जिसमें अपनी संस्कृति को अधिक से अधिक महत्व दिया जाता है और दूसरे की संस्कृति को निम्न समझा जाता है। तो लगता है आज ये जो है क्या कहते हैं, यहाँ पे यह समाप्त हो चुका है जो मुख्य इम्पोर्टेंट पॉइंट के फैक्ट हैं। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगली जो वीडियो हम लाने वाले हैं उसमें हम खास करके राजस्थान पी वाई क्यूज के रूप में देखेंगे। तो धन्यवाद।